आज हम लोग अपने सेकंड प्रैक्टिकल के बारे में बात करेंगे। सेकंड प्रैक्टिकल में हम लोगों को करना है PN Diode का लोड लाइन एनालिसिस एंड उसका एसी रेसिस्टेंस। ठीक है, तो हम लोग सबसे पहले देख लेते हैं कि इस प्रैक्टिकल में बेसिक्स हमारा जो ड्राइंग है वो क्या है इसका सर्किट का। तो सबसे पहले हम लोग एक सिंपल सर्किट बनाएंगे जो हम लोग सेकंड सेमेस्टर में भी कर चुके हैं। तो एक डायोड लेंगे हम, उसको फॉरवर्ड बायस कनेक्ट करेंगे इस तरह से। इस बार मॉडिफिकेशन केवल इतना रहने वाला है कि हम डायोड के साथ में सीरीज़ में एक रेसिस्टेंस भी लगाएंगे। ठीक है, तो एक रेसिस्टेंस हमने लगा दिया, इस तरह से हमारा ये सर्किट कंप्लीट हो गया। ठीक है, इस रेजिस्टेंस को हमने बोल दिया आर, डायोड का नाम डी दे दिया हमने। जो हमारा वोल्टेज सोर्स है उसका जो टोटल ईएमएफ है उसका नाम हमने दे दिया ई। ठीक है, मान लीजिए इस करंट में, इस सर्किट में करंट फ्लो हो रहा है आई डी, क्योंकि जो करंट डायोड में फ्लो होगा वही रेसिस्टेंस में भी फ्लो होगा। रेसिस्टेंस के अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप का हमने बोल दिया वी आर, डायोड के अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप का हमने बोल दिया वी डी। ठीक है, तो अब इस सर्किट से हम लोगों को लोड लाइन एनालिसिस करना है। लोड लाइन एनालिसिस करने से पहले हम लोग इस डायोड के कैरेक्टरिस्टिक के बारे में पढ़ लेते हैं। डायोड के कैरेक्टरिस्टिक हम लोग जानते हैं, फॉरवर्ड बायस और रिवर्स बायस कैसे दिखाई देते हैं। फॉरवर्ड बायस कैरेक्टरिस्टिक डायोड का कुछ ऐसा होता है जिसमें इसको हम बोलते हैं नी वोल्टेज। ठीक है, इस एक्सिस पे हो गया डायोड वोल्टेज, इस एक्सिस पे हो गया डायोड करंट। ठीक है, नी वोल्टेज से पहले करंट की वैल्यू ज़ीरो रहती है, उसके बाद आपका वोल्टेज अप्रॉक्सीमेटली कांस्टेंट रहता है, लेकिन करंट एक्सपोनेंशियली बढ़ता चला जाता है। ठीक है, तो यह है फॉरवर्ड कैरेक्टरिस्टिक। रिवर्स कैरेक्टरिस्टिक ऐसी होती है जिसमें आपका एक small reverse current saturated form में फ्लो होता है, भले ही आपका वोल्टेज ड्रॉप अक्रॉस डायोड कितना भी हो जाए। नेगेटिव में आपका वोल्टेज ड्रॉप बढ़ाते रहने से भी, फॉर रिवर्स बायस में सॉरी, आपका वोल्टेज ड्रॉप बढ़ाते रहने से भी करंट जो है वो नहीं बढ़ता है, वो कुछ माइक्रो एम्पियर्स के फॉर्म में ही रहता है। ठीक है, चलिए, तो अब इस पर हम लोड लाइन एनालिसिस कैसे करेंगे। ठीक है, तो उससे पहले इस सर्किट के लिए हम किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ लिख के देखते हैं। अगर इसके लिए हम के वी एल लिखेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, माइनस ई, माइनस ई क्योंकि हम नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जा रहे हैं इसलिए माइनस। ठीक है, minus E plus V D, diode के अक्रॉस जो वोल्टेज ड्रॉप है, यहाँ पे हम पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ जा रहे हैं इसीलिए मैंने इसको प्लस वी डी लिखा है। ठीक है, ये मैं आपको क्लास में भी अच्छे से समझा चुका हूँ कि आप किरचॉफ वोल्टेज लॉ कैसे लिखेंगे। ठीक है, प्लस आई डी, इसको कैपिटल सी लिख देते हैं, स्मॉल से लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। Plus I D, current same रहने वाला है क्योंकि सीरीज में है रेसिस्टेंस और diode, so I D R equal to zero. ये हमारा हो गया किरचॉफ वोल्टेज लॉ इस सर्किट के लिए, के वी एल। सो यहाँ से हमें मिल जाएगा I D R is equal to E minus V D, या फिर I D is equal to minus V D upon R plus E upon R, ठीक है। ऐसा कुछ हमें एक इक्वेशन मिल गया। यही है हमारा लोड लाइन का इक्वेशन। यहाँ पे आप देख सकते हो कि इक्वेशन किस फॉर्म का है। ये इक्वेशन हम इस फॉर्म में लिख सकते हैं, y equal to M X plus C. दोनों को आप कंपेयर करोगे तो y की जगह पे आ गया I D, x की जगह पे आ गया वी डी, m की जगह पे क्या आ गया minus one by R and C की जगह पे आ गया प्लस ई बाई आर, ठीक है। ये इक्वेशन हमारा इससे रिलेट कर जाएगा इस तरह से। तो अगर हम इसको प्लॉट करना चाहेंगे तो कैसे होगा प्लॉट ये, तो ये इसका इक्वेशन कुछ इस तरह से प्लॉट हो जाएगा। इसका एक प्लॉट मैं बना के दिखाता हूँ आपको। फर्स्ट हम डायोड कैरेक्टरिस्टिक ड्रॉ करेंगे इस तरह से, सॉरी ये हो गया डायोड कैरेक्टरिस्टिक, ये एक्सिस है वी डी और ये एक्सिस है आई डी। आप लोग इस इक्वेशन में देख रहे हो y is equal to I D, ठीक है। तो y हमारा इसी एक्सिस पर रहने वाला है और x V D के एक्सिस पर रहने वाला है। स्लोप की वैल्यू नेगेटिव है, इसका मतलब हमारी जो लाइन आएगी वो पॉजिटिव की तरफ लीन्ड नहीं होगी, वो नेगेटिव की तरफ लीन्ड होगी, ठीक है। तो लाइन हमारी इस तरह से लीन होने वाली है नेगेटिव स्लोप के साथ, ठीक। और जो c की वैल्यू है वो है प्लस ई अपॉन आर, ठीक है। सो मान लीजिए c आपको यहाँ पे मिलता है, इसकी वैल्यू हो गई ई अपॉन आर, ठीक है। और जो आपका एक लाइन है उसका स्लोप जो हो गया वो है माइनस वन बाई आर, तो टिल्टेड लाइन आएगी इस तरह से, ऐसे कुछ आपकी लाइन इस पे जाने वाली है, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा करेक्ट कर लेता हूँ इस तरह से, सॉरी, कुछ ऐसा जो है हमारा लोड लाइन दिखाई देगा, ठीक है। लोड लाइन जहाँ पे इसको क्रॉस करेगा उसको हम क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं क्यू पॉइंट, ठीक। अब सवाल आता है कि नीचे वाला पॉइंट क्या है। ऊपर वाला पॉइंट तो हमने लिख दिया है, जो C की वैल्यू थी प्लस ई बाई आर, उसको यूज़ करके हमने ये पॉइंट लिख दिया। नीचे वाले पॉइंट को निकालने के लिए हम क्या कर सकते हैं, इस इक्वेशन में अगर हम पुट कर दें for X axis, X axis के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, वाई एक्सिस की वैल्यू ज़ीरो पुट करनी पड़ेगी। वाई का मतलब I D equal to zero, इस एक्सिस के ऊपर, एक्स एक्सिस के ऊपर आपका करंट ज़ीरो है, so I D equal to zero put करने पे हमें मिल जाएगा V D is equal to E, ठीक है। इसका मतलब ये जो पॉइंट आपका क्रॉस कर रहा है यहाँ पे इस एक्सिस को, उसकी वैल्यू क्या है, उसकी वैल्यू है ई, ठीक है। और ये जो अपर पॉइंट है वाई एक्सिस पे, इसको भी हम सेम तरीके से निकाल सकते हैं। कैसे, फॉर वाई एक्सिस एक्स एक्सिस की वैल्यू क्या हो जाती है? ज़ीरो। एक्स एक्सिस पे है क्या आपका? वी डी है। So V D is equal to zero. V D zero आप पुट करोगे इस इक्वेशन में तो आपको क्या मिल जाएगा? वी डी ज़ीरो पुट करने पे मिल जाएगा आपको I D is equal to E upon R, ठीक है। सो यहाँ से आपके दोनों पॉइंट्स इस तरह से मिल जाते हैं। ये लाइन आपकी डायोड कैरेक्टरिस्टिक को जहाँ पे भी काटेगी उसको हम बोलते हैं क्यू पॉइंट, ठीक है। तो ये हो गई हमारी लोड लाइन। एक्सपेरिमेंट में हमको क्या करना है, एक्सपेरिमेंट में हम इस सर्किट को बनाएंगे, ठीक है। कोई एक रैंडम रेसिस्टेंस ले लेंगे, उस रेसिस्टेंस को यूज़ करके एक हम लोड लाइन ड्रॉ करेंगे इस तरह से, ठीक है। अगर आप रेसिस्टेंस की वैल्यू चेंज कराओगे तो उसके साथ ही आपकी लोड लाइन की वैल्यू चेंज होगी, ठीक है। अगर ई को कांस्टेंट रख के हम लोड लाइन चेंज करना चाहते हैं तो कैसे होगी? अगर हमने ई की वैल्यू सेम रखी तो ई तो यहाँ पे फिक्स रहेगा, ठीक है, ई फिक्स रहेगा। और अगर हमने रेसिस्टेंस रखा आर वन तो आपका ये हो जाएगा। अगर हमने are to ले लिया जिसकी वैल्यू आर वन से ज़्यादा है तो लोड लाइन आपकी ये आ जाएगी। यहाँ पे है R two is greater than R one, तो ये लोड लाइन आपकी कुछ इस तरह से बनेगी और ये वाली लोड लाइन, सॉरी दूसरी लोड लाइन आपकी कुछ इस तरह से बनेगी, ठीक है। मैं इसको स्ट्रेट लाइन बना देता हूँ। दूसरी लोड लाइन बनेगी कुछ इस तरह से, ठीक है। ऐसे आपको दोनों अलग-अलग लोड लाइन देखने को मिल जाएंगी। अगर आप ई की वैल्यू चेंज कराओगे आर की वैल्यू को सेम रख के, तब क्या होना चाहिए? अगर आपने ई को चेंज कराया आर को सेम रख के, तब क्या होगा? अगर आपने आर सेम रखा है तो स्लोप की वैल्यू सेम रहेगी, ठीक है। अगर आपने ई को चेंज करा दिया तो स्लोप सेम रहेगा, आपको अपनी पिछली लाइन के पैरेलल में एक लाइन मिलेगी, ठीक है। जो पहली लोड लाइन थी उसके पैरेलल में एक लाइन मिलेगी आपको, जो कि ऊपर या नीचे की तरफ शिफ्ट करेगी depending on value of E, ठीक है। अगर आपने ई को बढ़ाया तो ये ऊपर की तरफ शिफ्ट करेगी, अगर ई को घटाया तो ये नीचे की तरफ शिफ्ट करेगी, लेकिन आपकी फर्स्ट लाइन के पैरेलल रहेगी, ठीक है। चलिए, ये हो गया हमारा load line analysis. इसके लिए आपको तीन चार चीज़ें ही नोट करनी है केवल। सबसे पहले आप कैरेक्टरिस्टिक ड्रॉ करेंगे, ड्रॉ द कैरेक्टरिस्टिक, जैसे कि आपने सेकंड सेम में किया था। कैरेक्टरिस्टिक कर्व ड्रॉ करने के बाद आप सीरीज में एक रेजिस्टेंस कनेक्ट करेंगे। ये हो गया आपका फर्स्ट स्टेप। सेकंड स्टेप क्या है? Connect a resistance in series, ठीक है। सीरीज में रेजिस्टेंस कनेक्ट करने के बाद आप क्या करेंगे, Load line analysis करने के लिए आपको देखना है, सबसे पहले आप करेंगे वोल्टेज की वैल्यू को मैक्सिमम जितना आपको पुट करना है, ठीक है, फॉरवर्ड बायस में। तो फॉरवर्ड बायस में आपका जो डायोड है उसके अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप लगभग लगभग ज़ीरो रहने वाला है, ठीक है। तो उस केस में जो आपका फॉरवर्ड करंट होगा, ठीक है, तो फॉरवर्ड करंट की वैल्यू क्या हो जाएगी, I D is approximately equal to E upon R, ठीक है। इससे आपको अपना वाई एक्सिस का पॉइंट मिल जाएगा, ठीक है। और रिवर्स बायस जब आप करोगे तो रिवर्स बायस में आपको मिल जाएगा करंट की वैल्यू ज़ीरो है, ठीक है। रिवर्स बायस में करंट की वैल्यू ज़ीरो होने से क्या होगा, V D is equal to हो जाएगा ई, ठीक है। तो फॉरवर्ड बायस के लिए आपको वाई एक्सिस का पॉइंट मिल जाएगा, ये मिलेगा आपको फॉरवर्ड बायस से। फॉरवर्ड बायस जिसमें आइडियली हम मान रहे हैं ideally V D is equal to zero, ये हो जाता है शॉर्ट सर्किट, ठीक है। फॉरवर्ड बायस में हम डायोड को मान के चलते हैं कि वो शॉर्ट सर्किट की तरह बिहेव करता है। रिवर्स बायस में क्या कर रहे हैं, रिवर्स बायस में हमको एक्स एक्सिस का पॉइंट मिल रहा है, ठीक है, ये मिल रहा है हमको रिवर्स में। रिवर्स में हम मानते हैं कि जो वी डी है वो एक ओपन सर्किट की तरह बिहेव करता है, तो वी डी की वैल्यू क्या हो जाएगी, ई। डायोड यहाँ पे आइडियली क्या होता है, ओपन सर्किट। ओपन सर्किट का मतलब उसमें से कोई करंट फ्लो नहीं होगी, I D की वैल्यू यहाँ पे हो जाएगी ज़ीरो। और I D की वैल्यू अगर आप ज़ीरो पुट करते हैं इस इक्वेशन में, जैसे हमने किया भी था, I D की वैल्यू ज़ीरो पुट करने पे क्या मिल जाता है, V D is equal to E, ठीक है। तो इस तरह से आपको अपनी लोड लाइन के दोनों एंड पॉइंट्स मिल जाएंगे, फिर उसको आप ड्रॉ कर दोगे अपने ग्राफ के ऊपर, कैरेक्टरिस्टिक कर्व के ऊपर ही, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका load line analysis. Second point है जो हमको इसमें फाइंड आउट करना है वो है dynamic resistance, ठीक है। dynamic resistance पहले हम थ्योरेटिकली देख लेते हैं क्या होता है, ठीक। dynamic resistance देखिए, डायोड हम जानते हैं PN diode बेसिकली एक सेमीकंडक्टर डिवाइस है, ठीक है। और सारे ही सेमीकंडक्टर डिवाइसेस जितने भी आपके जंक्शन बनाते हैं या नहीं भी बनाते हैं, ठीक है, तो सारे ही सेमीकंडक्टर डिवाइसेस में दो तरह का करंट फ्लो होता है, ठीक है। पहला होता है ड्रिफ्ट करंट और दूसरा होता है डिफ्यूज़न करंट। डिफ्यूज़न करंट ये मैं आपको क्लास में पढ़ा चुका हूँ अभी पिछले हफ्ते ही। ड्रिफ्ट करंट जो है ये किस वजह से फ्लो होती है, ये फ्लो होती है due to external electric field, ठीक है। और जो डिफ्यूज़न करंट है ये किस वजह से फ्लो होती है, ये होती है due to concentration gradient.
of charge carriers. जैसे एक साइड में इलेक्ट्रॉन्स की क्वांटिटी ज़्यादा है, एक साइड में कम है, तो इलेक्ट्रॉन्स अपने आप ही ज़्यादा से कम की तरफ फ्लो होने लगते हैं बिना किसी एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड के, तो उसको हम बोलते हैं डिफ्यूज़न, ठीक है। जैसे डिफ्यूज़न का एग्जाम्पल आप सबसे अच्छा कौन सा समझते हैं, कमरे में कोई खुशबू वाली चीज़ को खोलेंगे आप बॉटल को, तो वो पार्टिकल्स अपने आप से पूरे कमरे में फैल जाते हैं। हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ कोई भी चीज़ अपने आप ही फ्लो करती है ऑटोमेटिकली, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं डिफ्यूज़न, ठीक है। ड्रिफ्ट करंट क्या होती है? ड्रिफ्ट करंट बेसिकली आप सर्किट में जब भी एक एक्सटर्नल सोर्स लगाओगे पावर का, जैसे कि बैटरी हो गई, तो उसकी वजह से सर्किट में आपके इलेक्ट्रिक फील्ड रहेगी, ठीक है, अक्रॉस द डायोड, उसकी वजह से जो करंट फ्लो होगा उसको हम बोलते हैं ड्रिफ्ट करंट। ड्रिफ्ट जो इलेक्ट्रॉन्स में ड्रिफ्ट वेलोसिटी होती है, वहीं से ये टर्म आता है, इलेक्ट्रॉन्स ड्रिफ्ट कर रहे हैं ड्यू टू एक्सटर्नल फोर्सेस। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि ड्रिफ्ट करंट की वैल्यू कितनी होती है। ड्रिफ्ट करंट और डिफ्यूजन करंट को साथ में देख लेते हैं। टोटल करंट मान लीजिए आपका है J N due to N type carriers, ठीक है। तो अगर आपका ड्रिफ्ट करंट है एन ई, ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स एन, ठीक, साथ में आ गया चार्ज क्यू, क्यू की वैल्यू है यहाँ पे ई, जिससे कंफ्यूजन ना हो इसीलिए मैं यहाँ पे क्यू को मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे ई से, ई सॉरी ई को मैं लिख रहा हूँ क्यू से, ठीक है, एन ई क्यू, और साथ में आ गया आपका मोबिलिटी, ठीक है, mobility of N type carriers, ठीक है, इसको हम बोलते हैं मोबिलिटी, ठीक। और यहाँ पे है electric field, external electric field, जो कि आपने बैटरी कोई भी सोर्स लगाया हुआ है उसकी वजह से जो भी फील्ड मिल रहा है वो है ई। प्लस में क्या आ गया, प्लस में आ जाएगा आपका डिफ्यूजन करंट, यह है ड्रिफ्ट करंट, प्लस में आ गया डिफ्यूजन करंट। डिफ्यूजन करंट की वैल्यू क्या होती है, एक आता है डिफ्यूजन कांस्टेंट, साथ में आ गया चार्ज की वैल्यू, ठीक है, और मल्टीप्लिकेशन में आ गया आपका ग्रेडियंट, किसका ग्रेडियंट, कंसंट्रेशन का, D N over D X, ठीक है। अगर आपका N type semiconductor X direction में है, ठीक है, और इस तरफ कंसंट्रेशन है एन टू, इस तरफ कंसंट्रेशन है एन वन, ठीक है, तो कंसंट्रेशन अगर सेम नहीं है, ठीक, तो इसमें आपको ग्रेडियंट देखने को मिलेगा, एक साइड में या तो बढ़ रही है या फिर एक साइड में घट रही है, तो उसी को हम बोल रहे हैं D N over D X, ठीक है। तो इस तरह से आपका दो टाइप का करंट होता है डायोड के अंदर, ठीक। अब इन दो टाइप्स पे बेस पे ही आपको टोटल करंट मिलता है, ठीक। तो ये जो कॉफिशिएंट्स हैं दो, इधर है मोबिलिटी और इधर है डिफ्यूजन कोफिशिएंट, ठीक है। तो ये दोनों ही क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन पे बेस्ड हैं और आपके ये ये जो दोनों ही कोफिशिएंट्स हैं ये स्टैटिस्टिकल कोफिशिएंट है, तो दोनों आपस में इंडिपेंडेंट नहीं है क्योंकि स्टैटिस्टिक्स यहाँ पे सेम रहेगी दोनों के लिए, ठीक है। तो इंडिपेंडेंट नहीं है, इसीलिए इनका जो रेशियो है वो एक कांस्टेंट देता है हमें, D N over mu N, ठीक है। इससे हमें एक कांस्टेंट मिलता है जिसको हम बोलते हैं वी टी, इसकी वैल्यू होती है के टी अपॉन ई, ठीक है। इसको अगर आप मैथमेटिकली देखेंगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी टी अपॉन ग्यारह हज़ार छः सौ वोल्ट्स, ठीक है। टी है यहाँ पे टेम्परेचर ऑफ द एनवायरनमेंट, क्योंकि के और ए एकदम कांस्टेंट थे तो उसकी वैल्यू हमने पुट कर दी तो नीचे आ गया ग्यारह हज़ार छः सौ। एट रूम टेम्परेचर इसकी वैल्यू हो जाती है, एट रूम टेम्परेचर इसकी वैल्यू हो जाएगी T is equal to three hundred kelvin पे क्या मिलेगा हमको, रूम टेम्परेचर मतलब आपका जो रूम टेम्परेचर है करीब थर्टी हंड्रेड, थ्री हंड्रेड कैल्विन, ठीक है, उस पर इसकी वैल्यू मिल जाएगी आपको one by thirty nine volts, ठीक है। वन बाई थर्टी नाइन को आप सॉल्व करोगे तो मिल जाएगा V T is equal to twenty six milli volts, ठीक है। ये हो गया एट रूम टेम्परेचर, ठीक है। चलिए अभी हम लोग डिस्कस कर रहे थे रेसिस्टेंस, dynamic resistance. तो डायोड का जो करंट इक्वेशन है वो शो करता है I is equal to I naught exponential V D upon eta V T minus one, ठीक है। यह है डायोड का करंट इक्वेशन। अब रेसिस्टेंस निकालने के लिए हमको क्या चाहिए, dynamic resistance की वैल्यू क्या होती है, R is equal to R, क्योंकि डायनामिक है इसलिए मैंने स्मॉल से लिख दिया है जिससे कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। इसको आर ए सी भी लिख सकते हैं। R is equal to D D V over D I, ठीक है, डायोड का voltage D V D over D I D, ठीक है। तो हमको चाहिए D V over D I. अब इस इक्वेशन को हम डिफ्रेंशिएट कर देते हैं with respect to D, D I over D V is equal to I naught. अब एक्सपोनेंशियल का डेरिवेटिव क्या रहता है, same exponential, exponential V D over eta V T, ठीक है। साथ में एक्स्ट्रा कोफिशिएंट भी थे वी डी के अलावा, तो क्या मिल जाएगा हमको, यहाँ पे मिल जाएगा one by eta V T, ठीक है। माइनस में जो वन है उसका डेरिवेटिव हो जाएगा ऑब्वियसली ज़ीरो, तो उसको लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये मिल गया D I over D V is equal to, अब इसको हम one by eta V T को अगर बाहर ले आते हैं तो अंदर जो वैल्यू बची उसको हम लिख सकते हैं आई माइनस आई नॉट, ठीक है। इन दोनों को आप कंपेयर करोगे तो आप लिख सकते हो इसको आई माइनस आई नॉट, ठीक है। अब क्योंकि आई नॉट की वैल्यू बहुत स्मॉल है, आई नॉट है माइक्रो एम्पियर में, आई है मिली एम्पियर में, ठीक है, ten to the power three का डिफरेंस है, इसीलिए हम आई नॉट को यहाँ पे इग्नोर कर देंगे और अप्रॉक्सीमेटली इक्वल लिख देंगे आई अपॉन ईटा वी टी, ठीक है।
D V over D I is equal to eta V T upon I, ठीक है। अब क्योंकि वी टी यहाँ पे मिली वोल्ट्स में था तो इसको यहाँ पे हम मिली एम्पियर में लेके चलेंगे तो हमको ये मिल जाएगा ओम्स में, ठीक है। अगर ये दोनों मिली में रहेंगे तो हमको यहाँ पे क्या मिलेगा, ओम मिलेगा, ठीक। चलिए अब वी टी की वैल्यू तो हमें मालूम है रूम टेम्परेचर पे, वी टी की वैल्यू हमें रूम टेम्परेचर मालूम है ट्वेंटी सिक्स मिली वोल्ट्स, ठीक है। ईटा बच गया यहाँ पे और आई बच गया, ठीक है, ईटा बच गया और आई बच गया, ठीक। अब ये आई जो है, ठीक है, ये है आपका क्यू पॉइंट पे इसकी वैल्यू, ठीक, जिस पॉइंट के ऊपर आपका ऑपरेटिंग पॉइंट है। कैरेक्टरिस्टिक हमने ड्रॉ की थी, कैरेक्टरिस्टिक के साथ में एक लोड लाइन हमने निकाली थी, लोड लाइन जिस पॉइंट पे क्रॉस कर रही थी वो क्या है, क्यू पॉइंट। इस क्यू पॉइंट के ऊपर ही आप वेरिएशन देख रहे हैं। सॉरी मैं इसको थोड़ा अच्छे से ड्रॉ करता हूँ जिससे कि सफाई से काम चल सके, ठीक है। ये हो गया आपका क्यू पॉइंट। इस क्यू पॉइंट के ऊपर करंट की वैल्यू है आई क्यू, ठीक है। अब इस आई क्यू में जो वेरिएशन आ रहा है थोड़ा सा, ठीक है, ये जो वर्टिकल वेरिएशन है ये क्या हो गया, ये हो गया आपका डी आई, और ये हॉरिजॉन्टल वेरिएशन ये क्या हो गया, डी वी, ठीक है। तो यही जो आपका D V over D I है इसी को हम बोल रहे हैं रेसिस्टेंस, ठीक है, D V over D I, ठीक। बेसिकली जो इसका इन्वर्स है स्लोप का, ठीक। तो क्यू पॉइंट के ऊपर इसका जो स्लोप है उसका वन बाई इनवर्स जो है स्लोप का, उसी को हम बोल रहे हैं dynamic resistance, D V over D I यहाँ से अगर हम करेंगे, ठीक। सो बेसिकली दो वैल्यूज हमको निकालनी है, एक वैल्यू हो जाएगी थ्योरेटिकल, थ्योरेटिकल वैल्यू हम यहाँ से निकालेंगे, ठीक। इस थ्योरेटिकल वैल्यू को भी हम आई क्यू को यूज़ करके निकालेंगे, जो हमारा आई क्यू आएगा उसके ऊपर निकालेंगे थ्योरेटिकल वैल्यू से आर की वैल्यू। दूसरा हम ग्राफ से निकालेंगे अपना इस तरह से D I over D V, दो पॉइंट्स चूज करेंगे, इस पॉइंट को हमने नाम दे दिया सेकंड पॉइंट, इसको नाम दे दिया फर्स्ट पॉइंट, ठीक है। इन दो पॉइंट्स को यूज़ करके डी आई की वैल्यू निकालेंगे, डी वी की वैल्यू निकालेंगे, वो आएगी हमारी थ्योरेटिकल वैल्यू, ठीक है, D V over D I, ठीक। दोनों को हम लोग इक्वेट करेंगे और उसके बेस पे हम लोग ईटा की वैल्यू भी फाइंड आउट कर सकते हैं उसके बेस पे चाहें तो, ठीक है। उसके बेसिस पे हम ईटा की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। ईटा की वैल्यू फॉर सिलिकॉन, सिलिकॉन के लिए ईटा की वैल्यू होती है आ, शायद टू, और जर्मेनियम के लिए इसकी वैल्यू होती है वन, ठीक है। तो सिलिकॉन के लिए टू है, जर्मेनियम के लिए वन है। बेसिकली आप लोग देखो तो अगर यहाँ पे एक चीज़ और ऐड ऐड कर सकते हैं कि इन दोनों रेसिस्टेंस को, थ्योरेटिकल और एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज़ को हम इक्वेट करके हम ये पता कर सकते हैं कि हमारा जो डायोड है वो सिलिकॉन का बना हुआ है या फिर जर्मेनियम का बना हुआ है, ठीक है। ये भी हम एक चीज़ पता कर सकते हैं यहाँ से इसको यूज़ करके, ठीक है। तो अब यही हमको एक्सपेरिमेंट में करना रहेगा। इस लोड लाइन को यूज़ करके D I over D V निकालेंगे और वहाँ से हम रेसिस्टेंस की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, dynamic resistance D V over D I, ठीक है। तो मैं एक बार फिर से आपको स्टेप वाइज समझा देता हूँ। पहला काम PN diode की कैरेक्टरिस्टिक लेना, ठीक है, ये आप लोग सेकंड सेम में कर चुके हो। सेकंड पॉइंट, एक आर को कनेक्ट करना है इन सीरीज, ठीक है, सीरीज में कनेक्ट करके फॉरवर्ड बायस में, फॉरवर्ड बायस में आपको करंट की वैल्यू निकालनी है, ठीक है, उससे आपको मिल जाएगा अपने प्लॉट का अपर पॉइंट, ये वाला, ठीक है। थर्ड, रिवर्स बायस में, रिवर्स बायस में जो डायोड के अक्रॉस वोल्टेज है वहाँ से आपको मिल जाएगा लोअर पॉइंट, ठीक है, यहाँ से आपको मिल जाएगा वोल्टेज वी डी, ठीक। और जो एक्सटर्नल वोल्टेज सोर्स है उसकी वैल्यू आपको थ्रू आउट फिक्स रखनी है, ठीक है। जो ई की वैल्यू है, ई की वैल्यू है, इसको वेरी नहीं कराना है, डू नॉट वेरी, ठीक है। इसको आप सेम रखेंगे इन दोनों स्टेप्स में, do not vary for step two and three, ठीक है। तो यहाँ से आपको लोड लाइन मिल गई। अब ये लोड लाइन मिल जाएगी तो कैरेक्टरिस्टिक्स के, कैरेक्टरिस्टिक जहाँ पे इसको काटेगी वो मिल गया हमारा क्यू पॉइंट। अब इसको यूज़ करके हम लोगों को निकालना है आर ए सी, वो कैसे निकालेंगे, D V over D I से, ठीक है। ये हो गई एक्सपेरिमेंटल वैल्यू, ठीक। और थ्योरेटिकल वैल्यू कैसे निकालेंगे आर ए सी की, थ्योरेटिकल वैल्यू के हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले निकालेंगे आई क्यू की वैल्यू। ये जो क्यू पॉइंट है इससे हम इधर एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करेंगे और यहाँ पे जो काटेगा ये वही हो जाएगी हमारी आई क्यू, ठीक है। इसको यूज़ करके हम लोग लिखेंगे two twenty six eta upon I Q, ठीक है। ट्वेंटी सिक्स एग्जैक्टली अगर आपका रूम टेम्परेचर थ्री हंड्रेड केल्विन है तब होगा, ठीक है। बाकी आप चाहें तो टी अपॉन इलेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड इसको यूज़ करके रूम टेम्परेचर चेक करके एग्जैक्ट वैल्यू इसको रिप्लेस कर सकते हो ट्वेंटी सिक्स को, ठीक है, यहाँ से। सो, इन दोनों को हम लोग कंपेयर करेंगे, ये वैल्यू एंड ये वैल्यू, और वहाँ से ईटा की वैल्यू को फाइंड आउट कर लेंगे, ठीक है। अगर हम कर पाते हैं तो अच्छी बात है, देखते हैं कि हम ऐसा कर पाएंगे या नहीं, ठीक है। चलिए इतना ही आपको इस एक्सपेरिमेंट में करना है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे क्लिपर एंड क्लैम्पर्स, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको समझाऊंगा। नेक्स्ट हमारा रहेगा क्लिपर and clamper using PN diode. ठीक है, ये हमारा नेक्स्ट वीडियो रहने वाला है। चलिए, गुड नाइट।